Hey kids, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं खुशी भटनागर और आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी क्लास सेकंड का चैप्टर नंबर 13, जिसका नाम है सूरज जल्दी आना जी। तो ये चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इसमें एक छोटी सी कविता जिसे हम पढ़ेंगे और वो कविता किसके ऊपर है, सूरज को बुला रहे हैं छोटे छोटे बच्चे। क्यों बुला रहे हैं? क्योंकि जब बहुत बारिश हो जाती है, ढेर सारी झम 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 बारिश, तो हमें ऐसा लगता है कि ना हम कहीं बाहर जा पा रहे, ना हम खेल पा रहे, ना हम स्कूल जा पा रहे, और बारिश जो है झरझर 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 बस बरसती जा रही है। तो हमें आती है गुस्सा, तो हम कहते हैं सूरज जी जल्दी आओ ना, हमारे कोई कपड़े सूख रहे हैं ना कुछ हो रहा है, आप आओगे तो सब चीज़ें जल्दी जल्दी सूख जाएंगे और हम बाहर भी जा सकते हैं, मौसम जो है खुल जाएगा, बारिश जो है चली जाएगी। तब हम सूरज को बहुत बुलाते हैं कि सूरज जल्दी आना जी। तो उसी पे है हमारी कविता और शुरू करते हैं हम कविता को। उससे पहले आपको आना पड़ेगा पेज नंबर 81 पे, 81 81, ठीक है। तो एक कटोरी भरकर गोरी धूप हमें भी लाना जी, सूरज जल्दी आना जी। एक कटोरी भर के गोरी धूप हमें भी लाना जी, सूरज जल्दी आना जी। जमकर बैठा यह कुहासा आर पार ना दिखता है, ऐसे भी क्या कभी किसी के घर में कोई टिकता है। सच सच जरा बताना जी, सूरज जल्दी आना जी। जमकर बैठा यहाँ कैसा आर पार ना दिखता है। कहासा मतलब जब बहुत ज़्यादा ठंड भी पड़ती है, ये बारिश से नहीं, किससे बोल रहे हैं, ठंड के बारे में बोल रहे हैं। तो जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है तो हर जगह कोहरा हो जाता है। कोहरा मीन्स हमें हर जगह धुंधला धुंधला दिखता है। जब हमें हर जगह धुंधला धुंधला दिखता है तो हम क्या सोचते हैं कि इतना ज़्यादा है कि सब कुछ धुंधला धुंधला दिख रहा है, आर पार भी कुछ नहीं दिख रहा है। ऐसा भी क्या कभी किसी के घर में कोई टिकता है? इतनी ज़्यादा ठंडी होने पे हम बाहर ही नहीं निकल सकते, तो इतना कोई घर में टिकता है क्या? सच सच जरा बताना जी, सूरज जल्दी आना जी। कल की बारिश में जो भीगे कपड़े अब तक गीले हैं। अब वो क्या कह रहे हैं, कल जो बारिश हुई थी उसमें जो हम भीगे हैं उसके कपड़े अब तक गीले हैं। क्या दरवाजे क्या दरवाजे, क्या दीवारें क्या दरवाजे, सबके सभी सीले हैं। अब जब बारिश बहुत होती है तो सीलन आ जाती है। सीलन कैसे आती है, हर जगह ना दीवार पे अभी देखोगे तो बारिश के मौसम में देखना तो सीलन जैसी ऐसे हर दीवारों पे ऐसे ऐसे पानी आने लगता है, है ना। और पानी आता है तो सीलन सीलन सी हमें क्या महसूस भी होती है, घर में सीलन सीलन सी महसूस है, दरवाजे पे दीवार पे हर चीज़ में नमी रहती है। छोड़े आज बहाना जी, ना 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 जी, सूरज जल्दी आना जी। तो बहुत ही छोटी सी कविता है, बहुत ही प्यारी सी कविता है। इसे हम फिर से एक बार और पढ़ेंगे, साथ में पढ़ेंगे। तो बस इसमें शिकायत है बच्चों की, लोगों की, कि सूरज जी जल्दी आ जाओ, बहुत बारिश हो रही है, ठंड भी पड़ रही है, मज़ा नहीं आ रहा है, घर में ही बैठे हैं, कपड़े भी गीले हैं, दरवाजे और दीवारों में सीलन आ चुकी है, आप नहीं आएंगे तो सब कुछ पहले जैसा ताजगी जैसा कैसे होगा, तो जल्दी आना जी, ठीक है। तो अब हम इसको एक और बार पढ़ते हैं।
एक कटोरी भरकर गोरी धूप हमें भी लाना जी, सूरज जल्दी आना जी। जमकर बैठा यह कुहासा आर पार ना दिखता है, जमकर बैठा यह कुहासा आर पार ना दिखता है। ऐसा भी क्या कभी किसी के घर में कोई टिकता है, ऐसे भी क्या कभी किसी के घर में कोई टिकता है, घर में कोई। सच सच जरा बताना जी, सूरज जल्दी आना जी, सच सच जरा बताना जी, सूरज जल्दी आना जी। कल की बारिश में जो भीगे कपड़े अब तक गीले हैं, कल की बारिश में जो भीगे कपड़े अब तक गीले हैं। क्या दीवारें क्या दरवाजे सबके सभी सीले हैं, क्या दीवारें क्या दरवाजे सबके सभी सीले हैं। छोड़े आज बहाना जी, छोड़े आज बहाना जी, नाना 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 जी, सूरज जल्दी आना जी। तो ये है हमारी कविता, इसे हमने पढ़ लिया है, समझ लिया है और अब हम बढ़ते हैं आगे और पहुंचते हैं अपने अगले पेज पे। तो अगले पेज है आपका 8 to 82, जिसमें है ढेर सारी एक्सरसाइज जिन्हें हमें साथ में करना है। ठीक है, तो आ जाते हैं पहले प्रश्न पे, रंगों की बात। कविता में धूप का रंग गोरा बताया गया है जी। क्या बोला गया है, पहली लाइन देख लेते हैं हम। क्या बोला है, एक कटोरी में भर के गोरी धूप हमें भी लाना जी। गोरी यानी गोरा रंग बोला है धूप के रंग को, ठीक है, कैसे चमकदार होता है इसलिए। अब तुम्हें धूप का रंग कैसा लगता है, पर वो पूछ रहे हैं कि तुम्हें धूप का रंग कैसा लगता है। कविता में तो गोरा रंग सा बोला है, पर तुम्हें कैसा धूप का रंग लगता है। तो आइए इस उत्तर को देख लेते हैं। अब आपको अपनी कॉपी निकालनी पड़ेगी, एक पेंसिल निकालनी पड़ेगी, तो जल्दी से कॉपी और पेंसिल के साथ बैठ जाइए, तो जिससे हम अपने क्वेश्चन आंसर्स को पूरा कर सकें। तो इसका उत्तर आपको जो लिखना है वो कुछ इस तरीके से लिखना पड़ेगा कि हमें लगता है उसका जो रंग है वो लगता है उजाला। जब धूप आती है तो पूरे घर में उजाला हो जाता है, रात होती है तो कैसा अंधेरा हो जाता है, वैसे ही जब धूप आती है तो पूरा उजाला हो जाता है, तो हमें लगता है उसका रंग उजाला। ठीक है, चलो अगला देखते हैं। अगला है धूप कहीं कब नहीं सुहाती, मतलब धूप हमें कब अच्छी नहीं लगती। अभी तो हम सूरज को बुला रहे हैं, धूप को बुला रहे हैं, पर धूप भी ऐसी है जो कभी हमें अच्छी नहीं लगती। कब ऐसा हो सकता है? जब गर्मी का मौसम होता है, तेज कड़ाकेदार धूप पड़ती है, चुभती है धूप, इतनी जोर से पड़ती है, तब हमें धूप अच्छी नहीं लगती है। तो कौन से मौसम में धूप बिल्कुल नहीं सुहाती है? तब तुम धूप से बचने के लिए क्या क्या करते हो? तो इनने एक तो लिख दिया कि छाता लेकर जाते हैं, और भी चीज़ें हम करते होंगे। तो यहाँ पे इसमें कॉपी में नहीं लिखना है, इसमें आपको यहीं पे उत्तर लिखना है। क्या लिखना है आइए देख लेते हैं।
तो हम लिखेंगे गर्मियों के मौसम में धूप बिल्कुल नहीं सुहाती है। सबसे पहले उन्होंने क्या पूछा था कि कब नहीं सुहाती है, तो गर्मियों के मौसम में, जैसा कि मैंने बताया था बहुत चुभने वाली धूप पड़ती है, तो तब हमें बिल्कुल नहीं पसंद होती है। पर अब धूप से बचने के लिए हम क्या क्या करते हैं, ये वाला तो ऑलरेडी लिखा हुआ था, फिर ये वाला लिखना है आपको। जिस जिस पे मैं लाल रेखा खींचूंगी, लाल लाइन खींचूंगी, वो चीज़ें आपको वहाँ खाली जगह में भरनी है। तो हल्के कपड़े पहनते हैं, जी हाँ, हम लोग कैसे पहनते हैं, बिल्कुल हल्के कपड़े पहनते हैं जिसमें ज़्यादा गर्मी ना लगे। कोई सनस्क्रीन लगाते हैं, हाँ, हमारी मम्मी के पास ढेर सारी सनस्क्रीन होती है ना, वो मम्मी कहती है अभी ये वाली क्रीम ही लगाना जिससे जो आपकी स्किन है, आपकी जो त्वचा है वो ख़राब ना हो जाए, इस कारण से, ठीक है। चेहरे को कपड़े से ढक लेते हैं और जो हमारा चेहरा होता है वो उस पर कोई धूप का डायरेक्ट असर ना पड़े तो उसे ढक के चलते हैं। ठंडा पानी और कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं और आइसक्रीम भी खाते हैं, तो ठंडा पानी और कोल्ड ड्रिंक भी पीते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम करते हैं, इनको आप देख के लिख लीजिए, वो खाली जगह पे वीडियो को रोक के पॉज कीजिए, ये सब चीज़ें भरिए, फिर प्ले करके मेरे साथ आगे बढ़िए, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे और देख लेते हैं हमारा वापस से वही पेज। तो ये था हमारा पेज, ये आप लोगों ने पूरा भर लिया होगा, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं आगे। शब्दों का मेल, नीचे दिए गए शब्दों के आगे चार चार शब्द लिखे हैं, इन चारों में से एक एक शब्द अलग है। बताओ कि अलग शब्द कौन सा है, वह शब्द बाकी सबसे अलग क्यों है। तो जैसे कि हम देखें बारिश, बारिश से जुड़े हुए शब्द लिखे हुए हैं, जैसे कि पानी, गीला, बादल और पटना। अब पानी, जब बारिश होती है तो पानी आते हैं, हाँ, हम गीले भी हो जाते हैं, हाँ, और बादल भी आ जाते हैं, हाँ, पर पटना का इसमें कोई मिलन नहीं है। पटना यहाँ जबरदस्ती लिखा हुआ है, तो पटना पे हम लगाएंगे गोला, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीजें तो बारिश से मिलती हैं, पीना, पानी, गीला और बादल, पर पटना नहीं मिलता, ठीक है। अब घर, घर में होते हैं दरवाजे, जी हाँ, खिड़की भी होती है, हाँ, साबुन, साबुन तो घर में तो होता है, पर साबुन से ज्यादा यहाँ लिखा है दीवार। तो जो घर बनता है वो दरवाजे, खिड़की और दीवार से बनता है, पर क्या वो साबुन से हमारा घर बनता है? नहीं, साबुन से हमारा घर नहीं बनता। हमारा घर बनता है दरवाजे, खिड़की और दीवार से, पर साबुन से नहीं बनता। तो ये हो गया गलत, तो हम साबुन पे लगा देंगे गोला। फिर आते हैं सूरज पे। तो सूरज जो है, सूरज कैसा है, कुछ ना कुछ सूरज से रिलेटेड देखते हैं। सूरज से मिलती है धूप। पहला तो लिखा है धरती, तो धरती और सूरज का हमें कोई मेल समझ नहीं आ रहा है। आगे बढ़ते हैं तो धूप लिखा है, फिर लिखा है सूरज से धूप हमको मिलती है, जी हाँ। पसीना, हाँ, धूप ज्यादा आती है तो पसीना ज्यादा आता है, और पसीना आता है तो धूप से हमें गर्मी भी लगती है, जो आखिरी शब्द है गर्मी। तो यानी कि जो धरती है वही है अलग शब्द, बाकी सूरज से हमें धूप भी मिलती है, सूरज से गर्मी लगती है तो पसीना भी आता है, सूरज से गर्मी तो लगती है। तो धूप, धरती जो है वो अलग हो गया, तो धरती पे लगाएंगे गोला।
फिर है कटोरी। कटोरी क्या है? एक बर्तन है, कटोरी में खाना खाते हैं हम, तो कटोरी जो हो गई वो बर्तन हो गई। अब कढ़ाई, कढ़ाई भी बर्तन है। तश्तरी, चूल्हा और गिलास, तश्तरी भी चम्मच होती है और गिलास। अब चूल्हा जो है यहाँ पे अलग हो गया, तो चूल्हा पे लगाएंगे हम गोला, ठीक है। ये हो गया हमारा गोला और हमने समझ लिया कि अलग कैसे हैं ये चीजें। अब हमारी ये पेज की एक्सरसाइज पूरी होती है, अब हम बढ़ते हैं आगे, ठीक है। चलो अब आना है आपको पेज नंबर 83 पे। पेज नंबर 83 पे आ जाइए। पेज नंबर 83 पे आ गए, ये वाला पेज आपको खुल गया होगा, ठीक है। आप कुछ प्रश्न उत्तर आपको दिए हैं और जगह भी दी है जहाँ पे आपको उत्तर लिखना है। तो आइए देख लेते हैं। अगर धूप ना हो तो क्या होगा? अगर धूप कभी आएगी नहीं तो क्या होगा? क्या कभी हमारे कपड़े सूख पाएंगे? नहीं। क्या हम धूप के मजे कभी ले पाएंगे? नहीं। हमेशा ठंड या बारिश रहेगी तो क्या मौसम उतना अच्छा हो पाएगा? नहीं। तो बहुत सारी चीज़ें की दिक्कत हो जाएगी जब धूप नहीं आएगी। तो धूप जितनी हमें कभी कभी बुरी लगती है उतनी ही हमारे लिए अच्छी है। ठंड में हमें धूप कितनी अच्छी लगती है, ठंड में ऐसा लगता है धूप में जाके आराम से बैठें और धूप का आनंद उठाएं, ठीक है। बरसात में भी धूप अच्छी लगती है क्योंकि बरसात में जब धूप आती है तो हमारे कपड़े सूख जाते हैं, हम बाहर निकल पाते हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो धूप भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसका उत्तर देख लेते हैं हम, आइए। अगर धूप ना हो तो क्या होता? यदि धूप नहीं उगती तो पृथ्वी पर जीवन बड़ा ही मुश्किल हो जाता। प्रकाश के प्रभाव से पेड़ पौधे मुरझा जाते, शरीर की ऊर्जा नहीं मिल पाती तथा जनजीवन अस्त व्यस्त हो जाता। धूप ही कभी नहीं आती, कभी तो हमारा देश में, हमारी दुनिया में कभी उजाला ही नहीं होता। अगर कभी धूप ही नहीं होती तो होता क्या उजाला? कभी उजाला नहीं होता। और जो हमारे पेड़ पौधे हैं वो धूप उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसी से वो उगते हैं। तो धूप नहीं मिलती, पानी और धूप उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पेड़ पौधे जो हैं मुरझा जाते, शरीर की ऊर्जा यानी हमारे को एनर्जी मिलती है सूरज की रोशनी से, वो ख़त्म हो जाती है, जीवन जो है, जनजीवन वो अस्त व्यस्त हो जाता। तो ये है आपका पहला उत्तर, जो खाली जगह दी हुई है वहाँ पे ये लिख लीजिए वीडियो को पॉज करके, फिर हम बढ़ेंगे आगे, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है आपका, अगर हवा ना होती तो क्या होता? उसी के नीचे वाला प्रश्न पढ़ रही हूँ मैं। अगर हवा ना होती, पेज नंबर 83 पे, ठीक है। अगर हवा ना होती तो क्या होता? तो अगर हवा नहीं होती तो हम सांस ही नहीं ले पाते। अगर हवा ही नहीं होती तो हम सांस ही नहीं ले पाते। आइए उत्तर देखते हैं। अगर हवा ना होती तो हम सांस नहीं ले पाएंगे। हवा के अभाव से मनुष्य, जीव जंतु, पशु पक्षी सब मर जाएंगे।
अगर हवा होती है तभी हम सांस ले पाते हैं, अगर हवा नहीं होगी तो हम जैसे आप सब, मैं, हम सब और सारे जानवर और सारे पेड़ पौधे सभी क्या होंगे, मर जाएंगे अगर हवा ही नहीं होगी तो। हवा भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये वाला उत्तर भी आप फटाफट से लिख लीजिए, फिर हम बढ़ेंगे आगे। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न पे। उसी के नीचे देख लीजिए, अगर पानी ना होता तो क्या होता। पानी भी एक ऐसी चीज़ है जो अति में आवश्यकता है जिस चीज़ की, वह चीज़ है पानी। पानी नहीं होते तो हम अपनी प्यास कैसे बुझाते, पानी नहीं होता तो हम भी जीवित नहीं होते। तो पानी जीवन के लिए आवश्यक है, इसके बिना जीवन की कल्पना तक नहीं की जा सकती। तो बिना पानी के तो जीवन की कल्पना, यानी हम सोच भी नहीं सकते कि हम बिना पानी के रहेंगे कैसे, इतना ज़्यादा ज़रूरी होता है पानी। ठीक है, तो ये वाला उत्तर भी लिख लीजिए उसी के नीचे जगह में। अब नीचे आते हैं, अगर पेड़ पौधे ना होते तो क्या होगा। अगर कोई भी पेड़ पौधे नहीं होते तो जो हमारी हवा है ना उसका कोई इस्तेमाल ही नहीं हो पाता, क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं वही हवा को शुद्ध करते हैं। पेड़ पौधे हमें खाने की ढेर सारी चीज़ें देते हैं, तो पेड़ पौधे नहीं होते तो कुछ भी नहीं हो पाता। तो पेड़ पौधे हमें ऑक्सीजन, यानी कि जिससे हम सांस ले पाते हैं, वह प्रदान करते हैं। ऑक्सीजन क्या होता है? ऑक्सीजन जो हम जिससे सांस ले पाते हैं। हम जीवित क्यों हैं? क्योंकि ऑक्सीजन के कारण। ऑक्सीजन किससे मिलता है? पेड़ पौधों से मिलता है। तो पेड़ पौधे कितने ज़रूरी हो गए, ठीक है। पेड़ पौधों से ही बारिश होती है, अगर पेड़ पौधे नहीं होंगे तो कभी बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं होगी तो पानी ही नहीं होगा। पेड़ पौधे जीवन का आधार है, इनके बिना जीवन काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, सूरज की रोशनी और हवा, पानी और पेड़ पौधे, ये सबसे ही बना हुआ है संसार, और इन सभी के कारण आज हम जीवित हैं। अगर ये सभी चीज़ों में से एक भी चीज़ चली गई तो हमारा जीवन जो है बहुत ही मुश्किल में आ जाएगा। तो ये जो सारी चीज़ें हैं संसार की, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, चाहे वो सूरज की रोशनी हो, चाहे वो हवा हो, चाहे वो पानी हो और चाहे वो पेड़ पौधे हों, सभी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। ये सारे उत्तर आप लोग लिख लीजिए आराम से, वीडियो को पॉज करके फिर मेरे साथ आगे बढ़िए। बिना लिखे हिंदी हमें आगे नहीं बढ़ना है, ठीक है। चलिए अब हम देख लेते हैं, हमारे वापस से पेज नंबर 83 पे आ जाते हैं। तो ये चारों ही उत्तर आपने लिख लिए होंगे यहाँ तक। अगर धूप ना होती, हवा ना होती, पानी ना होता और पेड़ पौधे ना होते तो क्या क्या होता, ये सारे उत्तर मैंने आपको लिखवा दिए हैं। अब आते हैं आखिरी पे, कौन सा बहाना। सूरज का अभी आने का मन नहीं है, वह बच्चों को क्या बहाना बनाकर मना करेगा। तो सूरज जो है, सूरज चाचा हमारे, वो भी आना ही नहीं चाहते, तो वो क्या बहाना बनाएंगे और क्या बहाना बना के हमें मना करेंगे कि नहीं मैं अभी आना नहीं चाहता। तो देख लेते हैं इसका उत्तर हम फटाफट से।
तो वो बोलेंगे हमें कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज मैं नहीं आ पाऊंगा, आज मैं अपने दोस्तों के साथ खेल रहा हूँ, आज मैं नहीं आ पाऊंगा। या तो ये वो बहाना बोलेंगे या तो ये। जब हमें कहीं नहीं जाना होता तो हम क्या बोलते हैं, या तो हम बोल देते हैं हमारी तबीयत ठीक नहीं है, स्कूल नहीं जाना होता, होमवर्क नहीं किया तो क्या बोलते हैं, मम्मी पेट में दर्द हो रहा है, तबीयत ठीक नहीं है। तो ये कब बोलते हैं, जब हमें कहीं बहाना बनाना होता है। तो वैसे ही सूरज चाचा करेंगे, वो क्या बोलेंगे कि आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, और या फिर ये बोलेंगे कि आज मैं अपने दोस्तों के साथ खेलने जा रहा हूँ तो आज मैं नहीं आ पाऊंगा। तो ये दो बहाने वो कर सकते हैं। तो इन दोनों को आप लोग लिख लीजिए, इसे कॉपी में लिखना पड़ेगा क्योंकि वहाँ जगह नहीं है आपकी किताब में, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें भी लिख लीजिए। अब आपका जो है पेज नंबर 83 की एक्सरसाइज भी पूरी हो गई है। अब हम बढ़ते हैं आगे वाले पेज पे। तो आ जाते हैं पेज नंबर 84 पे। पेज नंबर 84 पे, अब पेज नंबर 84 पे कुहासे का मतलब कोहरा या धुंध होती है। कोहरा किस मौसम में छा जाता है? जैसा कि कविता पढ़ते पढ़ते मैंने आपको कुहासे का मतलब समझाया था कि वो बच्चे कह रहे हैं कि हर तरफ कुहासा छाया हुआ है, मतलब हमें आर पार भी नहीं दिख रहा है। तभी मैंने बताया था कि सर्दी के मौसम में कोहरा छा जाता है, जो धुंधला धुंधला महसूस होता है और हमें कुछ भी दिख नहीं पाता है ढंग से। तो वो यही तो पूछ रहे हैं कौन से मौसम में ऐसा होता है, तो सर्दी के मौसम में ऐसा होता है। तो हमें यहाँ क्या लिखना है, यहाँ आप लिख सकते हैं कि कोहरा सर्दियों के मौसम में छा जाता है। तो जो खाली जगह लिखी बनी हुई है उधर पे आप लिखिए कोहरा सर्दियों के मौसम में छा जाता है, ठीक है। चलिए अब हम वापस से पेज पे आ जाइए। अब पेज में क्या दिया हुआ है आगे, सूख जा भाई सूख जा। तो मान लो कल स्कूल से घर आते हुए तुम तेज बारिश में भीग गई, तुम इन्हें कहाँ सुखाओगे? अब तुम्हारी जो यूनिफॉर्म है जो तुम पहन के स्कूल जाते हो पूरी भीग गई, ओके, तब तुम इन्हें कहाँ सुखाओगी? तो अब हम देख लेते हैं इसका उत्तर। और आगे एक और प्रश्न है, तुम्हारी ये चीजें कितने समय में सूखेंगी? अब तुम्हारी कमीज जो तुम यूनिफॉर्म पहनते हो वो भी गीली हो चुकी है, बस्ता जो बैग लेके जाते हो वो भी गीला हो चुका है, और जो शूज यानी जूते पहन के जाते हो वो भी गीले हो चुके हैं। तुम पूरे ऊपर से नीचे तक गीले हो चुके हो बारिश में भीगने के कारण, और दूसरे दिन भी तुम्हारा स्कूल है। तो इन सब चीज़ों को कहाँ सुखाओगे और कौन सबसे जल्दी सूखेगी और कौन ज़्यादा समय लेगी, ठीक है। तो इनको भी हम देख लेते हैं। तो मान लो कल सूर्य हो गया, मैं इन सब चीज़ों को धूप में सुखाऊंगी, इन सब के सूखने का अलग अलग समय लगेगा। तो हम सभी चीज़ों को पहले तो उन्होंने पूछा कहाँ सुखाओगे, तो हमने बताया हम इन्हें धूप में सुखा देंगे, पर सब चीज़ें अलग अलग समय लेगी। जैसे कि कमीज कमीज सबसे जल्दी सूख जाएगी, यानी कि 2 घंटे में धूप में कमीज जो है आपकी यूनिफॉर्म जो है सूख जाएगी। जो बस्ता है वो सबसे ज़्यादा टाइम लेगा क्योंकि वो बहुत मोटा होता है, बड़ा भी होता है, आपका जो बैग लेके जाते हो स्कूल, तो वो 6 घंटे में सूखेगा। और जो जूते हैं वो भी मोटे होते हैं तो कम से कम वो भी 4 घंटे लेंगे। तो इस तरह से इतना समय लेके हमारी चीज़ें सूख जाएंगी। और कहाँ सुखाएंगे? धूप में। तो इन चीज़ों को लिख लीजिए और उसके बाद हम बढ़ेंगे आगे। चलिए अब हम देखते हैं आगे और क्या एक्सरसाइज है आपके पास। फर्क पहचानो, फीता फीका। फीता और फीका दोनों शब्द में अंतर है ना? हाँ, इन्हें बोलने में भी अलग लगता है। फीता और फीका दोनों अलग लग रहा है, आखिरी में उसमें ता आ रहा है, इसमें आखिरी में का आ रहा है, ठीक है। तो पहले फी में बिंदी लगी है फी, और जबकि दूसरे फी में बिंदी नहीं लगी है। जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में देखा था जा और ज, तो ये था जा और ये था ज, ठीक है। हमने ये बिंदु का फर्क तब भी समझा था कि इसको बोलते हैं जाता और ये हो गया जरा, तो जा है ये और ये है जा, लिखा दोनों में जा ही है पर इसमें अलग क्या है, इसमें अलग है ये बिंदु। इस बिंदु के कारण जा जो है वो बन जाता है जा। वही चीज है हमारी फ में। तो नीचे कुछ ऐसे शब्द दिए गए हैं, इन्हें बोलें और सुनकर अंतर समझें। दोनों तरह में एक एक शब्द खुद भी जोड़ें। अब है काफी, काफी जो न की थोड़ी सी बिंदु आ जाती है वो हो जाता है काफी, और ये हो जाता है फिर। सफेद, फैलाना, तारीफ, फटना। अब फ के दो और शब्द आपको यहाँ पे जोड़ने हैं, तो हम देख लेते हैं दो शब्द हम कैसे जोड़ेंगे। तो दो शब्द जो आपको जोड़ने हैं वो है फर्क, फर्क और फल। तो इस दोनों को आप लोग नीचे लिख लीजिए, खाली जगह जो एक एक जगह दोनों में दी हुई है वो लिख लीजिए। इससे आपको जो ये बिंदु जो नीचे लगती है इसका महत्व समझ में आएगा, ठीक है। चलिए इसी एक्सरसाइज के साथ हमारा जो चैप्टर है वो भी होता है ख़त्म। और ये जो बिंदु वाली एक्सरसाइज है ये आपकी वर्कशीट में और भी ज़्यादा दी हुई है। जब हम वर्कशीट करेंगे तो हम इन एक्सरसाइजेस को और अच्छे से समझेंगे और अच्छे से करेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए मैं आपको बता देती हूँ, अगर magnet brains पे आपको कोई चैप्टर कोई टॉपिक ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है तो क्या करना है, गूगल पे जाना है, टाइप करना है magnetbrains.com और सर्च बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सर्च बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको ढेर सारी क्लासेस दिख रही हैं। जो भी क्लास के आप स्टूडेंट हैं उस पर आपको क्लिक करना है। फॉर एन एग्जाम्पल आपने क्लास थर्ड क्लिक किया तो क्लास थर्ड के सारे सब्जेक्ट इंग्लिश, मैथ्स, EVS और बहुत सारे सब्जेक्ट्स और सबकी वर्कशीट सभी कुछ आपको मिल जाएगा। जो भी सब्जेक्ट आपको देखना है आपको उसके वॉच now पे क्लिक करना है। फॉर एन एग्जाम्पल आपको EVS देखना है, आप जैसे उसके वॉच now पे क्लिक करेंगे तो आपके चैप्टर वाइज सीक्वेंस ओपन हो जाएगा। जैसा आपकी बुक में गिवन है उसी सीक्वेंस में आपको सारे चैप्टर्स दिखने लगेंगे। जो भी चैप्टर आपको देखना है आपको उस चैप्टर पे क्लिक करना है और वीडियो जो है वो आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल है magnet brains पे कोई भी टॉपिक, कोई भी चैप्टर ढूंढना, ठीक है। तो यहाँ होता है हमारा चैप्टर 13 खत्म, सूरज जल्दी आना जी। बहुत ही प्यारी सी कविता थी। ऐसी और कविता और कहानी जो भी आपके बुक में बची हुई हैं वो भी हम फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं, जिससे हमारी बुक जो है, हमारा कोर्स जो है ख़त्म हो जाए और हम ढेर सारी वर्कशीट भी स्टार्ट कर सकें। तो देखते रहिए magnet brains और करते रहिए like, subscribe and share. Thank you.